नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एनसीईआरटी सार संग्रह के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास भी है कि आप वीडियो को पूरा अंत तक जरूर से देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं, कुछ अभ्यर्थी पूछ रहे थे कमेंट बॉक्स में कि 24 तारीख होगी है, कल भी कमेंट आए, परसों भी, तो एक एक का रिप्लाई दे पाना मेरे लिए मुश्किल हो रहा था। एक तो हेल्थ सही नहीं है, तो वो पूछ रहे हैं कि 31 जुलाई को एग्जाम होना है, इसके एडमिट कार्ड कब तक आएंगे पुलिस दूरसंचार का। दोस्तों आज 24 तारीख है, आज संडे है और अगले संडे के दिन 31 तारीख को, 31 जुलाई को आपकी परीक्षा होने वाली है। दोस्तों एडमिट कार्ड आज भी आ सकते हैं, कल भी आ सकते हैं। एडमिट कार्ड के लिए आप निश्चिंत रहिए, आप अपने एग्जाम की तैयारी करिए, क्योंकि पेपर से पहले दोस्तों आप कभी भी एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। तो आज संडे के दिन भी दोस्तों जारी हो सकते हैं एडमिट कार्ड, ऐसा कुछ नहीं, एडमिट कार्ड कभी भी जारी हो जाते हैं, वरना दोस्तों कल तक एडमिट कार्ड आ जाएंगे और जैसे आएंगे दोस्तों आपको बता दिया जाएगा, चैनल के साथ बने रहेगा। तो और बाकी आप एग्ज़ाम अच्छे से दीजिए, और लगभग चालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने उसमें आवेदन किया हुआ है। बाकी पेपर भी कुछ लोग नहीं देंगे, उन्हें भी भूल जाइए, बाकी सिर्फ आपको अपने को देखना है। तो इसमें दोस्तों आपके पास एक अच्छा मौका है, दो सौ बहत्तर पोस्ट हैं, हेड कांस्टेबल की दोस्तों नौकरी अच्छी नौकरी है, तो आप तैयारी करते रहिए। और साइंस से दोस्तों उसमें आपको पता है कि सिलेबस उसका थोड़ा अलग है और सिलेबस के मुकाबले, क्योंकि वहाँ इंग्लिश आनी है आपकी, फिजिक्स आनी है और मैथ आनी है। बाकी और एग्जामों में इस तरह का नहीं होगा, वहाँ जनरल सिलेबस होता है। तो इसी पेपर के बाद अगर आपने कांस्टेबल का भी भरा हुआ है, दरोगा का भरा हुआ, पटवारी का, फिर उसके बाद दोस्तों आप उस एग्जाम की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि ये पेपर तो आपका हो जाएगा इकतीस जुलाई के बाद। उसके बाद आपको पढ़ाई करके फिर ज़्यादा इसके लिए आप पढ़ेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं। बाकी फिर जो आने वाले एग्जाम है उनके लिए आप तैयारी करते रहिए, पेपर जैसा भी जाएगा अच्छा बुरा, फिर उसके बाद आपको अगले एग्जाम की तैयारी में लग जाना है। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम एनसीईआरटी सार संग्रह के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को। पहला प्रश्न है दोस्तों, इसमें वन लाइनर रूप में रहेंगे, अगर आपको इनके उत्तर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, वरना आप यहाँ पर देखिए। पहला प्रश्न है, नाथुला दर्रा, नाथुला पास किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर दोस्तों यह है सिक्किम में। ये आपको बिल्कुल याद रखना है, नाथुला दर्रा ये हमारा सिक्किम में है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि रोहतांग दर्रा कहाँ है, रोहतांग दर्रा कहाँ है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? या फिर एग्जाम में पूछा गया था कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी, तो इसका सही उत्तर दोस्तों उदयन ने, उदयन ने की थी। बिल्कुल आपको याद रखना है, एग्जाम में आएगा। तो पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? उदयन ने। अगला प्रश्न है, कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, किस शिलालेख में है? यह है दोस्तों अशोक के तेरहवें शिलालेख में। याद रखिएगा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना किसने की? एक नंबर के लिए दोस्तों आएगा और एग्जाम में वहां पर ऑप्शन होंगे तो आपको मुंहजबानी याद रखना है। राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना की थी दंती दुर्ग ने। दंती दुर्ग ने, याद रखेगा, एग्जाम में आ सकता है प्रश्न, अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में पूछा भी गया है पहले। अगला प्रश्न है, हर्षचरित नामक पुस्तक के लेखक कौन है? हर्षचरित के लेखक दोस्तों कौन है? ये है बाणभट्ट। बिल्कुल आपको याद रखना है, बाणभट्ट जिनको पहले से आता है उनका रिवीजन हो रहा होगा, आगे देखते चलिए। हर्षचरित के लेखक, लेखक है दोस्तों कौन? बाणभट्ट। अगला प्रश्न है, सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति किस मुस्लिम शासक द्वारा बनाई गई? अच्छा क्वेश्चन है, सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति ये दोस्तों किस मुस्लिम शासक द्वारा बनाई गई थी? जबरदस्त क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद गोरी। अगर आपको उत्तर आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मोहम्मद गौरी इसका सही उत्तर है। और मोहम्मद गौरी के साथ दोस्तों भारत आने वाले प्रसिद्ध सूफी संत कौन थे? तो वो थे कौन? शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती थे, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? जबरदस्त प्रश्न है, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला प्रथम मुस्लिम शासक दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, फिरोज शाह तुगलक था ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला प्रथम मुस्लिम शासक, बिल्कुल याद रखेगा। अगला प्रश्न है, हिंदी खड़ी बोली का जनक किसे माना जाता है? यहाँ पर दोस्तों आपको राहुल सांकृत्यायन नहीं करना है, खड़ी बोली, हिंदी खड़ी बोली का जनक दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अमीर खुसरो। अमीर खुसरो, अमीर खुसरो, ये आपको बिल्कुल याद रखना, अमीर खुसरो को हिंदी खड़ी बोली का जनक माना जाता है, एग्जाम में पूछा गया था। अगला प्रश्न है, विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? विजयनगर दोस्तों अगर आपने पुराने पेपर देखे हों, विजयनगर से प्रश्न आयोग ने पूछा है। विजयनगर यानी कि दोस्तों जीत का नगर, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना दोस्तों आयोग पूछ चुका है तेरह सौ छत्तीस में हरिहर और बुक्का ने। हरिहर और बुक्का, ये आपको याद रखना है। और यहाँ पर प्रश्न है कि विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? ये भेजा था बुक्का फर्स्ट ने, बुक्का प्रथम ने भेजा था, ये आपको याद रखना है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, ये दोस्तों एलटी की तैयारी कर रहे हैं तो वहां भी महत्वपूर्ण है, एलटी प्रवक्ता इन, इनके लिए भी महत्वपूर्ण है, पूछा गया था एग्जाम में ये प्रश्न भी।
किस हिंदी संत ने स्वयं के संदेश प्रचार हेतु सर्वप्रथम हिंदी भाषा का प्रयोग किया? जबरदस्त प्रश्न है। इसका सही उत्तर दोस्तों रामानंद। रामानंद बिल्कुल याद रखिएगा। रामानंद दोस्तों कौन थे? कबीर के गुरु। एक एग्जाम में ये भी आया था कि कबीर के गुरु कौन थे, एलटी प्रवक्ता में इनमें प्रश्न आता है और जगह भी आ सकता है ग्रुप सी के एग्जाम में, क्योंकि कबीर हमारे सिलेबस में है। तो कबीर के गुरु कौन थे? तो रामानंद। और ये भी याद रखिएगा किस भक्ति संत ने स्वयं के संदेश के प्रचार हेतु सर्वप्रथम हिंदी भाषा का प्रयोग किया, तो रामानंद आपको बिल्कुल मोहजबानी याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इनसे भी आयोग ने प्रश्न पूछे हैं लगभग, अकबर के महत्वपूर्ण कार्य। अभी आया था कि जजिया कर की समाप्ति कब की, दीन इलाही कब, तो सभी हम यहाँ पर देख लेते हैं अकबर के महत्वपूर्ण कार्य। तो सबसे पहले दोस्तों दास प्रथा का अंत अकबर ने कब किया? दोस्तों ये यहाँ पर लिखना है आपको पंद्रह सौ बासठ, दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ। अकबर को हरम दल से मुक्ति कब? तो यहाँ पर होगा दोस्तों ये भी पंद्रह सौ बासठ। तीर्थ यात्रा कर समाप्त कब किया अकबर ने? ये आपको यहाँ पर बताना है। तीर्थ यात्रा कर समाप्त ये किया अगले ही वर्ष पंद्रह सौ तिरसठ में, पंद्रह सौ तिरसठ में। अगला है जजिया कर की समाप्ति। दोस्तों ये आयोग ने पूछा हुआ है, जजिया कर की समाप्ति पंद्रह सौ चौसठ में, ये आपको याद रखना है। राजधानी आगरा से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरण ये कब की अकबर ने? तो ये दोस्तों याद रखिएगा पंद्रह सौ इकहत्तर में। इबादत खाने की स्थापना ये दोस्तों कब की? पंद्रह सौ पिछहत्तर में। इबादत खाने में सभी धर्मों का प्रवेश ये दोस्तों पंद्रह सौ अठहत्तर में, ये आपको याद रखना है। मजहर की घोषणा अकबर के दोस्तों ये, ये खैर मजहर वाला याद ना हो, लेकिन ये दीन इलाही वाला इसे जरूर से याद रखिएगा। मजहर की घोषणा दोस्तों ये कब हुई? ये पंद्रह सौ उनासी में, ये आपको याद रखना है। दीन इलाही की स्थापना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आयोग प्रश्न पूछता है तो पंद्रह सौ बयासी, पंद्रह सौ बयासी दीन इलाही। इलाही संवत की शुरुआत ये पंद्रह सौ तिरासी में अगले वर्ष, इन्हें जरूर से याद रखिएगा। और राजधानी कब बनाई? राजधानी लाहौर स्थानांतरित पंद्रह सौ पिचासी में। यहाँ से दोस्तों लगभग तीन चार महत्वपूर्ण ही हैं अकबर के जो ये महत्वपूर्ण कार्य हैं, इनसे प्रश्न दोस्तों आते हैं, याद रख रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है किसे? तो लोक लेखा समिति दोस्तों अपनी रिपोर्ट किसे देगी? ये देगी दोस्तों लोकसभा के अध्यक्ष को, लोकसभा अध्यक्ष को। लोकसभा अध्यक्ष वर्तमान दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ये है ओम बिरला। तो ये आपको नाम याद रखना है। और लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो बाईस सदस्य होते हैं। बाईस में से दोस्तों पंद्रह होते हैं लोकसभा के और सात होते हैं राज्यसभा के। तो ये भी आपको मोहजबानी याद रखना है।
अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक यानी कि मनी बिल को परिभाषित किया गया है? तो अनुच्छेद 110, आर्टिकल 110 दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, एग्जाम में सीधे सीधे आपको देखने को प्रश्न मिल सकता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की शक्ति प्रदान करता है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दोस्तों ये है अनुच्छेद दो सौ तिरपन में, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा अनुच्छेद दो सौ तिरपन। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है? जबरदस्त क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया दोस्तों? ये किया गया अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ बावन के तीन में, तीन सौ बावन दोस्तों क्या है, राष्ट्रीय आपात है, तो तीन सौ बावन के तीन में दोस्तों ये किया गया है। अगला प्रश्न है, शिक्षा किस सूची का विषय है? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, शिक्षा किस सूची का विषय है? तो आप बताएँगे शिक्षा दोस्तों राज्य सूची का विषय नहीं है। वर्तमान में दोस्तों शिक्षा किस सूची का विषय है? ये है समवर्ती सूची का विषय, समवर्ती सूची का विषय है शिक्षा। बिल्कुल आपको मुंहजबानी याद रखना है। शिक्षा दोस्तों शुरुआत में राज्य सूची का विषय था, फिर जब बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ छिहत्तर में, शिक्षा को समवर्ती सूची में परिवर्तित कर दिया गया। तो शिक्षा दोस्तों किस सूची का विषय है? तो आप बताएँगे समवर्ती सूची का विषय है। अभी दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कुछ नहीं लग रहे होंगे, जब यही क्वेश्चन एग्जाम में आएँगे तब दोस्तों वहाँ पर मुश्किल लगेंगे, तो आप बिल्कुल इनको याद रखिए, अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम में आने लायक प्रश्न है। अगला प्रश्न है, भारत में न्यायिक पुनरावलोकन जुडिशल रिव्यू की संकल्पना किस देश से ली गई? तो संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए, बिल्कुल याद रखिएगा, एग्जाम में आएगा। अगला प्रश्न है, नोकरेक जैव मंडलीय क्षेत्र किस राज्य में अवस्थित है? तो नोकरेक दोस्तों ये क्या है, मेघालय में, मेघालय में है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर कोई नहीं, आदत है। तो मेघालय में नोकरेक जैव मंडलीय क्षेत्र, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, एग्जाम में आ सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम कुछ महत्वपूर्ण दिवसों को देख लेते हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने चार दिवस लिए लिए हैं, हो सकता है इन चार दिवसों का एक ही प्रश्न बन जाए, इनमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है या कौन सा इनमें से असत्य है, कैसे हुए, या फिर इस तरह से कि मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र दिवस, एक एक करके भी आ सकता है। तो विश्व खाद्य दिवस दोस्तों ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सोलह अक्टूबर को। अगर आपको उत्तर आ रहे हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, कमेंट बॉक्स आप भर सकते हैं। विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर, संयुक्त राष्ट्र दिवस दोस्तों ये चौबीस अक्टूबर को, बिल्कुल याद रखिएगा। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस पाँच जून, अगर आप उत्तर लिख रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस ये दोस्तों मनाया जाता है पच्चीस नवंबर को, पच्चीस नवंबर। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, विश्व पर्यावरण संरक्षण, संरक्षण विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस, तो आप बताएंगे कितना? 25 नवंबर। अब दोस्तों ये 25 नवंबर तो ये हो गया विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। अब दोस्तों संरक्षण मिटा दिया मैंने, अब हो गया विश्व पर्यावरण दिवस। अब दोस्तों 25 था अभी तक, 25 का दोस्तों दो मिटा दिया मैंने, अब बचा कितना? 5 जून। तो विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 25 जून। तो दोनों को याद रखिएगा, इतनी बार मैंने यहाँ पर बोल दिया है, एग्जाम में आपको गलती नहीं करनी अगर आता है तो प्रश्न। मानव अधिकार दिवस दोस्तों ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को, अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस 10 दिसंबर को। अगला प्रश्न है, ओमकारेश्वर परियोजना किस नदी पर है? ओमकारेश्वर परियोजना दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये किस नदी पर है? ये है नर्मदा पर। ओमकारेश्वर परियोजना दोस्तों ये है नर्मदा पर। अगला प्रश्न है, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला दोस्तों ये अल्मोड़ा में है, आप सभी को पता है, उत्तराखंड का क्वेश्चन भी है और बाकी जीके में भी आ सकता है। अल्मोड़ा में है, 1924 में स्थापना हुई थी, 1936 में आया था अल्मोड़ा में, बोसी सेन। अगला प्रश्न है, केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान, अगर नई दिल्ली भी ऑप्शन में रहे तो बहुत सारे अभ्यर्थी क्या करेंगे, नई दिल्ली ही टिक करेंगे उसमें, लेकिन ये आपको नहीं करना है। केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान ये क्या है आपका पोर्ट ब्लेयर में, याद रखिएगा। केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान ये है दोस्तों कहाँ? पोर्ट ब्लेयर में। बिल्कुल मुहजबानी याद रखिएगा। अंत तक दोस्तों बने रहिए, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जल्दी से कर दीजिए। जादूगोड़ा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? जादूगोड़ा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? यूरेनियम के लिए। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सीधे सीधे एग्जाम में आएगा। यहाँ पर हम ऑनलाइन रूप में देख रहे हैं, ये हो जाएगा यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है जादूगोड़ा। बिल्कुल मुहजबानी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अब दोस्तों ये देखिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण यहाँ पर हम अधिनियम देखने वाले हैं। जैसे आपने भी देखा होगा कि कई बार ये पूछे गए हैं, जैसे न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब का है, बाल श्रम प्रतिषेध और विनियम अधिनियम कौन कब का है, अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दोस्तों। हम यहाँ पर उन्हीं प्रश्नों को देखते हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए रहते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर हम अनुसूचित जाति एससी और एसटी अत्याचार निवारण अधिनियम, ये कब का है दोस्तों, इसे लिख लीजिए, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वीडियो रोक कर लिख लीजिए, उन्नीस सौ नवासी का है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो ये आपको याद रखना है। अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम ये तो खैर आपको याद ही होगा 1948 का, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 का। बंधित श्रम पद्धति उत्पादन अधिनियम ये दोस्तों कब का है? ये है उन्नीस सौ छिहत्तर में। बंधुआ मजदूरी वाला जो अधिनियम है दोस्तों ये कब का है? उन्नीस सौ छिहत्तर का है। बाल श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम दोस्तों ये कब का है? ये है उन्नीस सौ छियासी का। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दोस्तों याद रखिएगा, बाल श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी का है। सीधे सीधे दोस्तों एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा यहाँ से प्रश्न, तो इन सभी को याद कर लीजिएगा एक बार फिर से। अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम दोस्तों कब का है? उन्नीस सौ नवासी का है। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस। बंधित श्रम पद्धति उत्पादन अधिनियम, बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। बाल श्रम प्रतिषेध और विनियम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। अब दोस्तों ये आपको सभी याद रखने हैं, एग्जाम में प्रश्न आएगा ही आएगा यहाँ से। अगला प्रश्न है, भारतीय चावल शोध संस्थान, इंडियन राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये कहाँ पर है? ये आपको यहाँ पर बताना दोस्तों, ये है कटक। कटक दोस्तों ये उड़ीसा में है, याद रखना है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान दोस्तों ये कहाँ है? ये है करनाल। करनाल दोस्तों ये हरियाणा में है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान ये दोस्तों कहाँ पर है? भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान ये है कानपुर में। कानपुर तो आप सभी को पता है यूपी। अगला प्रश्न है, अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट किलिमंजारो। तो अफ्रीका का सर्वोच्च पर्वत शिखर दोस्तों कौन सा है? माउंट किलिमंजारो है। किस देश में स्थित है? यह दोस्तों तंजानिया। बिल्कुल मुंहजबानी याद रखिएगा, आपको प्रश्न देखने को मिल सकता है तंजानिया में। अगला प्रश्न है, एक से बढ़कर दोस्तों एक प्रश्न इसमें लिए गए हैं। अगर आपको ये सीरीज पसंद आती है तो आगे को भी दोस्तों इस तरह की सीरीज आती रहेगी। प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है ये दोस्तों, कहाँ किया गया? ये किया गया था रियो डी जेनेरियो में। ये आपको याद रखना है, रियो, रियो डी जेनेरियो दोस्तों ये कहाँ है? ब्राजील में। कब किया गया था? उन्नीस सौ बयानबे में। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, एजेंडा 21 इससे संबंधित है। प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन रियो डी जेनेरियो, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, हरित अर्थव्यवस्था में हरित जीडीपी की संकल्पना प्रस्तुत करने वाला प्रथम देश कौन सा है? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बिल्कुल एग्जाम में छपेगा, ये आपको याद रखना दोस्तों। ये कौन सा है? हरित अर्थव्यवस्था में हरित जीडीपी की संकल्पना प्रस्तुत करने वाला दोस्तों ये है चीन। बिल्कुल याद रखिएगा, एग्जाम में आना ही आना है इस प्रश्न ने। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना को स्वी-, कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार करके मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कब मनाया गया? दोस्तों बिल्कुल पूछा गया प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार करके मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस दोस्तों ये कब मनाया? ये मनाया दोस्तों 16 अगस्त 1946 को। 16 अगस्त 1946 को, बिल्कुल आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा आखिरी प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? उस समय दोस्तों ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? वे थे विंस्टन चर्चिल। विंस्टन चर्चिल, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। द्वितीय विश्व युद्ध के समय, भारत छोड़ो आंदोलन के समय कौन थे? विंस्टन चर्चिल। और अठारह सौ सत्तावन के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? ये दोस्तों आपके लिए प्रश्न है। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के समय ब्रिटेन के पीएम कौन थे, ये आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न है। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।